अरे यार इस PDF में बहुत सारे pages है और मेरे पास इतना time नहीं है PDF basically इसमें क्या-क्या content है इसे देखने के लिए एक काम कर लेता हूँ मैं Wondershare PDF element open करता हूँ और वहाँ पे इसकी summary generate कर लेता हूँ ओके तो ये मेरी रही file मैं आपे summarize PDF कर देता हूँ ओके ये file किसके बारे में मुझे यहाँ पे quickly पता चल रहा है और key points के साथ पता चल रहा है जी हाँ दोस्तों अगर आपके पास बहुत बड़ी PDF है और उस PDF में बहुत सारे pages से बहुत सारा content है लेकिन उसे अगर आपको quickly summarize करना है तो आपको AI की मदद देनी पड़ीगी और ये AI की मदद आपको करने वाला है wondershare PDF element इतना है नहीं ये एक ऐसा PDF editor है जिसके अंदर AI के features तो ही है मतलब AI आपकी PDF file के साथ chat भी कर सकता है उसकी summary भी निकाल सकता है उसको rewrite भी कर सकता है बहुत सारे options है मैं आपको दिखा हूँगा लेकिन साथ में ये PDF को अची तरह से edit कर सकता है PDF को आप convert करना चाते किसी भी format में जैसे आपकी PDF को आपको word, excel, powerpoint में convert करना है तो वो भी आप कर सकते PDF में आप e-signature भी करना चाते तो वो भी आप कर सकते तो अगर आप जानने में इंट्रेश्टेड है इस PDF element के बारे में ये PDF editor software के बारे में तो वीडियो end तक देखिए जो कि है AI including PDF editor Let's begin तो शुरुआत में मैंने जो PDF editor की बात कि उसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए आपको simple है description में की लिंक दिए उसे विजिट करना है और उसके पर विजिट करने के बात आपके सामने कुछ इस तरका इंटरवेस हैगा जहाँ पर free download option है क्लिक करते ही यह download हो जाता है इसे download कीजिए install कीजिए install करते है आपके सामने कुछ इस तरका इंटरवेस हैगा जहाँ पर edit PDF convert PDF OCR PDF optical character recognition जी हाँ अगर आपके पास जो PDF है वो image format में तो उस PDF के अंदर जो content लिखे उसे भी यहाँ पर read करता ही है request e-signature batch PDF एक साथ PDF को आप convert करन चाहते है यह options यहाँ पर दिये तो सबसे पहले तो इसमें AI integrated जो options है यह पहले मैं आपको बताना चाहूंगा तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर open PDF कर लेता हूँ open PDF में जाकर एक मेरा notes से basically यह रहा मेरा PDF notes और यह बहुत बढ़ा है मैं चाहता हूँ यार इसकी summary मुझे मिल च जैसे मैं क्लिक किया कुछी seconds के अंदर यहाँ पर उसने उसकी summary और उसके अंदर जो key points से वो generate करके दिये तो मुझे अभी यह पूरा PDF पढ़ने की जुरूरत नहीं यहाँ जितने भी pages आपको दिखा देरी है notes मुझे पढ़ने की जुरूरत नहीं मैं समरी के थू समझ तो summarize PDF तो हमने कर लिया यहाँ पर proof read PDF करके का option तो यह option क्या काम में आता है basically इस option की मदद से आप अपने PDF के अंदर जो grammatical mistakes आपने की यह spelling mistake की उन्हें आप correct कर सकते और आपको grammatical suggestions और modifications भी मिलते हैं जिससे आपके document की यहाँ पर readability बढ़ेगी तो मैं यहाँ पर proof read इस option प पर क्लिक करता हूँ और start button क्लिक करते हैं कुछे seconds के अंदर यहाँ पर suggestion भी दे रहा है आपको राइट प्रॉपर्ली suggestions और आपको मिल रहा है और यह सारी चीज़ है मतलब यहाँ पर कुछ grammatical mistakes है spelling mistakes है उन्हें भी वो हटा देगा यहाँ पर so this is very interesting option you can check it out guys जैसे मैंने क्लि mistakes यहाँ पर remove हो जाते हैं अब यहाँ पर next AI tool में मैं आपको बता हूँ तो यहाँ पर PDF AI return detect है मतलब अगर आपका paragraph AI से return है तो वो भी यहाँ पर detect कर लेता है साथ chat करना चाहते है तो यहाँ पर bottom में आईए यह जो AI sidebar है उसी में bottom में आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा है chat with PDF यह आपको option दिखाए दे रहा है chat with PDF तो आप PDF को कुछ पूछना चाहते है तो आप पूछ सकते है मैंने यहाँ पर लिखा है what is data analysis basically data analysis related notes what is data analysis में ने यह कर दिया है और मैं enter करूंगा यह PDF में जो लिखा गया notes से उसमें से यह जवाब ढूंड के आपको देगा so data analytics जो जहां पर भी है basically what is data analysis related जहां पर chat भी कर सकते है तो यह जो options आपको मैंने अभी पता है यह तो AI से related मतलब AI integrated जो PDF element के अंदर है वो options मैंने आपको बता है इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखोगे home है edit options आपको ओपर दिखाए दे रहा है जिसकी मदद से यहाँ पर इस PDF के पूरे पूरे content को आप एडि करना है यहाँ कोई logo add करना है तो आप यहाँ से add text यहाँ पर जाकर मैं add कर देता हूँ जैसे मैंने नाम add कर दिया आपको logo add करना है simple add image बटन पर click कीजिए और add image में जाकर logo select कीजिए यहाँ पर आप देख सकते है पूरा पूरा logo आ चुका है और इसकी size भी आप according to that adjust कर सकते मतलब इस logo की size बहुत बड़ी लग रही है तो corner से आप इसकी size कम कर लो और जहाँ पर रखना है इस logo को आप यहाँ पर आसानी से इस तरह से रख सकते हैं तो existing video में आपको image add करना है text add करना है link add करना है auto mark add करना है देर सरे options यहाँ पर दिये गए जाकर आप कर सकते हैं उसके आप highlighter add कर सकते हैं convert में जाकर आप यहाँ पर इस particular pdf को word में convert करना चाहते excel में चाहते ppt में चाहते जैसे मैं चाहता है word में convert करना तो मैं two word पे click करूंगा यहाँ पर इससे पहले save करना पड़ेगा वह बोल रहा है चलो ठीक है save कर लेते और उसके बाद वह बोल रहा है कि भ तो वो भी आप यहाँ पर दे दीजिए फाइल का नाम देजिए कौन सा format चाहिए basically word के अलाओ और भी format यहाँ पर दीए and ok कीजिए उसके बाद यह open folder पे click कीजिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा पूरा पीडिएप मैंने open कर दिया है जो की word फाइल में यहाँ पर उपन हो चुका है exactly as it is interesting guys so पीडिएप को आप word, excel, ppt में convert करना चाहते हैं even image में convert करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से convert कर सकते हैं बहुत ही आसानी से इसके अलाव view में आप इस पीडिएप को कैसे view करना चाहते हैं AI read mode में करना चाहते हैं AI read mode, auto bookmarks आप यहाँ पर लगा सकते हैं बहुत सारी चीज़े एक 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 करके आप इन्हें देखोगे तो बहुत interesting options यहाँ पर दिए जो कि PDF के साथ काम करने के लिए बहुत useful है तो अगर आपका daily काम है तो भई मैं कहूंगा तो भई इस PDF element को अभी download कीज़े, description में link कर दिए यहाँ आगे organize option है PDF को आप rearrange कर सकते हैं, मतलब 3 number page को 2 number पर रखना है, 1 number page को 3 number पर रखना है, ऐसा drag and drop कीज़े, यहाँ पर आसानी से हो जाता है, PDF के साथ यह आप आसानी से कर सकते हैं उसके अलावा यहाँ पे tools में अगर आप जाते हो, तो tools के अंदर यहाँ पे options आपको मिल जाते हैं, जैसे मैंने आपको बोला था, कि इसमें OCR भी available है, optical character recognition मतलब यहाँ पे जो आपने open किया PDF, उसमें कोई image है और उसके content को आपको read करना है, image के उपर के, तो यह OCR की मदद से आप यहाँ पे कर सकते है, PDF को आप combine कर सकते है, PDF को आप compare कर सकते है और compress भी____ apparat करसकते, large size PDF को small size में convert करना है, तो compress PDF पे click कर कर सकते हैं, सा्थी में batch PDF एक ऐसा option है, जहाँ पे एक साथ multiple काम होते, मतलब आपको एक साथ convert करना ही, ठहर सारी PDFs को, 10-15 PDF को, या एक साथ ठहर सा e-sign भी कर सकते है, protect menu में जाहिए यहाँ पर आपको request e-sign option दिखाए दे रहा है सारे details भर दीजिए, यहाँ से आप e-sign भी कर सकते है अपने document के अंदर तो इतने सारे options इस PDF editor के अंदर available है दोस्तों तो कैसा लगा यह PDF editor मुझे ज़रूर बताना description में हमने download की link दीए वहाँ से आप इसे download install कीजिए और use कीजिए और मुझे comment section बता दीजिए फिलाल तो वीडियो को like, share और comment करना next video में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना खैल रखना, bye bye